को बदले बदले नजर आए एक तरफ उनकी पत्नी सरकार पर आरोप लगाती रहती हैं तो दूसरी तरफ अतीक अहमत सीम योगी की गुनगान करते दिखाई दिये गुजरात की जेल से लखनव के सीबी आई कोट में आए अतीक अहमत को गुजरात के साबर मती जेल से कल रात ही लखनव लेकर आया गया था बसपासे विधायक रहे राजू पाल की हत्याकारोप अतीक और उनके भाई अश्रप्ट पर है गुरुवार को उन्हें सीबी आई की अंटी करप्शन कोट में पेश किया गया पुलिस वेन में बैठे अतीक से मीडिया कर्मियों ने सवाल पूछा तो वह सीएम योगी का गुंगान करने लगे अतीक अहमत को गुरुवार को लखनव के अंटी करप्शन कोट में पेश किया गया अतीक अहमत हाथ हिलाते हुए और हस्ते हुए पुलिस वेन से नीचे उतरा उसने अपने समल्थकों का अभिवादन किया मीडिया से बाच्चीत में अतीक ने कहा कि योगी आदित्यनाथ जी बहुत बहादुर और इमानदार मुख्यमंत्री है मीडिया रिपॉर्ट के अनुसार प्रयागराज में हुए बसपा विधायक राजुपाल हत्याकानद में मुख्य आरोपी अतीक हमत पर हत्या और आपराधिक साजिश की धाराओं में आरोप तै हो गए है अब 3 नवंबर को अतीक की फिर से कोट में पेशी होगी सुप्रीम कोट के आदेश के बाद बुधवार रात अतीक हमत को साबर मती जेल से लखनव जेल में शिफ्ट किया गया था भारी सुरक्षा बलके बीच अतीक हमत को लखनव कोट में पेश किया गया 2005 में 25 जनवरी को हुई थी हत्या साल 2005 तारीक 25 जनवरी एक दिन बार देश भर में गंतंत्र दिवस मनाने के चलते पूरा शहर तेरंगे से पटा पड़ा था इसी दिन इलाहाबाद शहर पश्चिमी से बसपा विधायक राजुपाल दोपहर तीन बजे के करीब स्वरू प्रानी नहरू होस्पिटल से वापस आ रहे थे राजुपाल अपनी क्वालिस गारी से थे जबकि दूसरी स्कार्पियो गारी में ड्राइवर महेंद्र ओम प्रकाश के साथ चारा नियलोग थे ख्वालिस चला रहे राजुपाल के साथ वाली सीट पर उनके दोस्त की पत्नी रुखसाना वैठी थी जिन्हें चौप्ट का के पास से राजु ने गारी में बैठाया था इसके अलावा राजुपियादवव देविलागभी गारी में पीछे बैठे हुए थे दोनों गारियां सुलेम सराई जीटी रोड पर अमितदीक मोटस के सामने पहुची ही थी कि एक गारी राजुपाल की गारी के आगे आ गई एक ही इपल में पाच हत्यारबंद सामने वाली गारी से बाहर आये और फाइरिंग शुरू कर दी फिल्मी अंदाज में अचानक सामने आई गारी से संभलने का मौका मिलता की सामने का शीशा चीरते हुए एक गोली राजुपाल सीने में चा लगी अतीक के भाई की हार बनी मौत की वजह इस हत्याकांड के पीछे की कहानी यह थी कि जब अतीक अहमत सांसत बना तो शहर पश्चिम की सीट ठाली हो गई उपचुनाव हुआ तो अतीक के भाई अश्रप को राजुपाल ने चुनाव हरा दिया था बस यहीं से छगड़े की नीद पड़ी हाला कि राजुपाल दो बार पहले भी जानलेवा हमला हो चुका था को बदले बदले नजर आए एक तरप उनकी पतनी सरकार पर आए